नमस्कार भक्तों, हर हर महादेव। घर की बरकत बढ़ाने के सबसे जरूरी दस वास्तु टिप्स जो आप सभी को जरूर पता होना चाहिए, वरना घर में आ जाती है कंगाली। जी हाँ मित्रों, बरकत अर्थात वह शुभ स्थिति जिसमें कोई चीज या चीजें इस मात्रा में उपलब्ध हों कि उनसे आवश्यकताओं की पूर्ति होने के बाद भी वह बची रहे, अर्थात अन्न इतना हो कि घर के सदस्यों सहित अतिथि आए तो वह भी खा ले, धन इतना हो कि आवश्यकताओं की पूर्ति के बावजूद वह बचा रहे। तो आइए जानते हैं घर की बरकत बढ़ाने के कौन से वो दस उपाय हैं जिनको करने से आपके घर और आपकी जेब की बरकत बनी रहेगी हमेशा ही और भरपूर रहेगी माता लक्ष्मी और अन्नपूर्णा की कृपा। तो मित्रों, उसमें सबसे पहली है भोजन। जी हाँ, आप सभी को भोजन के नियमों के बारे में जरूर पता होना चाहिए। तो आइए जानते हैं। सबसे पहले आप जब भी भोजन करने बैठें तब आप भोजन की थाली को हमेशा पाट, चटाई, चौक या टेबल पर सम्मान के साथ रखें। साथ ही खाने की थाली को कभी भी एक हाथ से न पकड़े। ये भूल अक्सर ज्यादातर लोग जानकारी के अभाव में करते हैं। ऐसा करने से खाना प्रेत योनि में चला जाता है। तो आज से ही ऐसा बंद कर दे। भोजन की थाली हमेशा ही दोनों हाथ से पकड़ें। घर में सभी लोगों को इस बात के बारे में अवगत करें। इसके साथ ही भोजन करने के बाद थाली में ही हाथ न धोएं। साथ ही थाली में कभी जूठन न छोड़े। भोजन करने के बाद थाली को कभी किचन स्टैंड, पलंग या टेबल के नीचे न रखें, ऊपर भी न रखें। रात्रि में भोजन के जूठे बर्तन घर में न रखें। भोजन करने से पूर्व देवताओं का आह्वान जरूर करें। भोजन करते वक्त वार्तालाप या क्रोध न करें। परिवार के सदस्यों के साथ बैठकर भोजन करें। भोजन करते वक्त अजीब सी आवाजें न निकालें। रात में चावल, दही और सत्तू का सेवन करने से लक्ष्मी का निरादर होता है। अत समृद्धि चाहने वालों को तथा जिन व्यक्तियों को आर्थिक कष्ट रहते हों उन्हें इनका सेवन रात के भोजन में नहीं करना चाहिए। भोजन सदैव पूर्व या उत्तर की ओर मुख करके करना चाहिए। संभव हो तो रसोई घर में ही बैठकर भोजन करें, इससे राहु शांत होता है। जूते पहने हुए कभी भोजन नहीं करना चाहिए। सुबह कुल्ला किए बिना पानी या चाय न पिएं। जूठे हाथों से या पैरों से कभी गौ, ब्राह्मण तथा अग्नि का स्पर्श न करें। इसके बाद बात कर लें अगले नियम की, तो वो है मित्रों, घर की बरकत में घर की साफ सफाई सबसे जरूरी है। तो उसके लिए आपको उसके नियम के बारे में भी पता होना चाहिए। तो उसके नियम क्या हैं? कभी भी ब्रह्म मुहूर्त या संध्याकाल को झाड़ू नहीं लगाना चाहिए। झाड़ू को ऐसी जगह रखें जहां किसी अतिथि की नजर न पहुंचे। झाड़ू को पलंग के नीचे न रखें। घर को साफ सुथरा और सुंदर बनाकर रखें। घर के चारों कोने साफ हों, खासकर ईशान, उत्तर और वायव्य कोण को हमेशा खाली और साफ रखें। वॉशरूम को गीला रखना आर्थिक स्थिति के लिए बेहतर नहीं होता है।
प्रयोग करने के बाद उसे कपड़े से सुखाने का प्रयास करना चाहिए। दक्षिण और पश्चिम दिशा खाली या हल्का रखना करियर में स्थिरता के लिए शुभ नहीं है, इसलिए इस दिशा को खाली न रखें। घर में काले, कत्थई, मटमैले, जामुनी और बैंगनी रंग का इस्तेमाल न करें, चाहे चादर, पर्दे या हो दीवारों का रंग। घर में सीढ़ियों को पूर्व से पश्चिम या उत्तर से दक्षिण की ओर ही बनवाएं, कभी भी उत्तर पूर्व में सीढ़ियां न बनवाएं। घर में फर्श, दीवार या छत पर दरार न पड़ने दें, अगर ऐसा हो तो उन्हें तुरंत भरवा दें। घर में दरारों का होना अशुभ माना जाता है। अब बात करें अगले नियम की, तो अगला नियम घर की बरकत के लिए सबसे जरूरी है, जो कि है घर के मंदिर से जुड़ी, और ये जानकारी आप लोगों को जरूर पता होना चाहिए। अगर आप अपने घर में बरकत करना चाहते हैं, किसी देवी देवता की एक से ज्यादा मूर्ति या तस्वीर न रखें। पूजा घर के अलावा देवी या देवता की मूर्ति या चित्र घर के अन्य किसी हिस्से में न लगाएं। किसी भी देवता की दो तस्वीरें ऐसे न लगाएं कि उनका मुंह आमने सामने हो। देवी देवताओं की तस्वीर कभी नैऋत्य कोण में न लगाएं, वरना कोर्ट कचहरी के मामलों में फंसने की पूरी आशंका रहती है। तिजोरी में हल्दी की कुछ गांठ एक पीले वस्त्र में बांधकर रखें। साथ में कुछ कौड़ियां और चांदी, तांबे आदि के सिक्के भी रखें। कुछ चावल पीले करके तिजोरी में रखें। तिजोरी में इत्र की शीशी, चंदन की बट्टी या अगरबत्ती का पैकेट भी रख सकते हैं, जिससे उसमें सुगंध बनी रहेगी। घर में देवी देवताओं पर चढ़ाए गए फूल या हार के सूख जाने पर भी उन्हें घर में रखना अलाभकारी होता है। अब बात कर लेते हैं अगले नियम के बारे में, तो अगला नियम क्या कहता है? तो अगला नियम है द्वार देहरी की पूजा। जी हाँ, घर की वस्तुओं को वास्तु के अनुसार रखकर प्रतिदिन घर को साफ और स्वच्छ कर प्रतिदिन देहरी पूजा करें। घर के बाहर देली, देहली या डेल के आसपास स्वस्तिक बनाएं और कुमकुम हल्दी डालकर उसकी दीपक से आरती उतारें। इसी के साथ ही प्रतिदिन सुबह और शाम को कर्पूर भी जलाएं और घर के वातावरण को सुगंधित बनाएं। जो नित्य देहरी की पूजा करते हैं, देहरी के आसपास घी के दीपक लगाते हैं, उनके घर में स्थायी लक्ष्मी निवास करती है। घर के बाहर शुद्ध केसर से स्वस्तिक का निर्माण करके उस पर पीले पुष्प और अक्षत चढ़ाएं, घर में लक्ष्मी का आगमन होगा। अब मित्रों बात कर लेते हैं अगले नियम के बारे में, तो वो है घर में पोंछा लगाना। जी हाँ, सप्ताह में एक बार गुरुवार को छोड़कर समुद्री नमक से पोंछा लगाने से घर में शांति रहती है। घर की सारी नकारात्मक ऊर्जा समाप्त होकर घर में झगड़े भी नहीं होते हैं तथा लक्ष्मी का वास स्थायी रहता है। अब बात कर लें अगले नियम के बारे में, तो मित्रों अगला नियम कहता है कि खुद को सुधारे, घर की स्त्री का सम्मान करें, दक्षिण दिशा में पैर करके न सोएं, शर्ट और पेंट की जेब फटी हो तो उसे ठीक करवाएं, बटुए या रुपए को पेंट की पीछे वाली जेब में न रखें, किसी भी प्रकार का नशा न करें, झूठ बोलते रहने से बरकत जाती रहती है। दांतों को अच्छे से साफ और चमकदार बनाए रखें, बार बार थूकने, झींकने या खांसने की।
आदत को बदलें। घर में हर कहीं गंदगी फैलाने का कार्य न करें। नाखून और बाल बढ़ाकर न रखें। प्रतिदिन शरीर के सभी छिद्रों को तीन वक्त जल से धोएं, सुबह, शाम और रात्रि। अब बात करें अगले नियम की, तो अगला नियम कहता है केसर और कपूर के बारे में। तो मित्रों, श्री महालक्ष्मी का ध्यान करके मस्तक पर शुद्ध केसर का तिलक लगाएं, धन लाभ के समाचार मिलेंगे। प्रतिदिन सुबह और शाम को कपूर जलाएं। घर के किसी स्थान पर वास्तुदोष हो तो वहां कपूर की एक डली बगैर जलाए रख दें। कर्पूर अति सुगंधित पदार्थ होता है तथा इसके दहन से वातावरण सुगंधित हो जाता है। कर्पूर जलाने से देवदोष व पितृदोष का शमन होता है। अगला नियम क्या कहता है, अगर पर्याप्त पैसा कमाने के बाद भी धन संचय नहीं हो रहा हो तो काले कुत्ते को प्रत्येक शनिवार को कड़वे तेल, सरसों के तेल से चुपड़ी रोटी खिलाएं। शाम के समय सोना, पढ़ना और भोजन करना निषिद्ध है। सोने से पूर्व पैरों को ठंडे पानी से धोना चाहिए, किंतु गीले पैर नहीं सोना चाहिए, इससे धन का नाश होता है। अगला है, आपके घर में कभी भी ध्यान रखें कि मकड़ी का जाला नहीं होना चाहिए। अगर बना हुआ है तो उसे तुरंत हटाते रहें, नहीं तो ये आपकी घर की बरकत के लिए रोड़ा बन सकता है। अगला नियम है, घर में कहीं भी कबाड़, अटाला, कचरा नहीं जमा होने दें, उनको वक्त वक्त पर साफ करते रहें। इसके साथ ही लास्ट नियम है, दान करें। जी हाँ, प्रकृति का यह नियम है कि आप जितना देते हैं वह उसे दोगुना करके लौटा देती है। यदि आप धन या अन्न को पकड़कर रखेंगे तो वह छूटता जाएगा। दान में सबसे बड़ा दान है अन्नदान। निम्नलिखित उपाय करने से घर में अन्न के भंडार भरे रहते हैं। गाय, कुत्ते, कौवे, चींटी और पक्षी के हिस्से का भोजन निकालना जरूरी है। हिंदू धर्म के अनुसार सबसे पहले गाय की रोटी बनाई जाती है और अंत में कुत्ते की। इस तरह सभी का हिस्सा रहता है। इस तरह के दान को पंच यज्ञ में से एक वैश्वदेव यज्ञ भी कहा जाता है। पांच यज्ञ इस प्रकार हैं: ब्रह्मयज्ञ, देवयज्ञ, पितृयज्ञ, वैश्वदेव यज्ञ, अतिथि यज्ञ। अतिथि यज्ञ से अर्थ मेहमानों की सेवा करना व उन्हें अन्न जल देना, अपंग, महिला, विद्यार्थी, संन्यासी, चिकित्सक और धर्म के रक्षकों की सेवा सहायता करना ही अतिथि यज्ञ है। तो मित्रों, आप इन नियमों के बारे में जरूर ध्यान रखें। ये आपके घर की बरकत बढ़ाने के लिए सबसे जरूरी नियमों में से हैं, जिसको कि jyotish और वास्तु में बताया गया है। जानकारी समझ आई हो तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद। हर हर महादेव।